धर्मस्तूप के पास ट्रेनिंग से लौट रही आशा सहयोगिनी को बाइक ने मारी टक्कर, घायल को लाया गया जिला अस्पताल। Churu शहर के धर्मस्तूप के पास मंगलवार शाम ट्रेनिंग से अपने घर लौट रही आशा सहयोगिनी को एक बाइक ने टक्कर मार दी। हादसे के बाद बाइक सवार मौके से फरार हो गया। घायल को राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड लाया गया, जहां चिकित्सकों और नर्सिंग स्टाफ ने उसका इलाज शुरू किया। गांव ढाढर निवासी 50 वर्षीय अनूप देवी ने बताया कि वह आशा सहयोगिनी है। मंगलवार को Ratangarh में ट्रेनिंग होने की वजह से वह Ratangarh गई थी, जहां से ट्रेन में Churu लौटी थी। गांव की बस पकड़ने के लिए वह पैदल ही धर्मस्तूप बस स्टैंड जा रही थी। तभी धर्मस्तूप के पास एक बाइक सवार ने बाइक को लापरवाही से चलाते हुए उसे टक्कर मार दी, जिससे वह घायल होकर सड़क पर गिर गई। घायल को लोगों ने अस्पताल पहुंचाया, जहां चिकित्सकों और नर्सिंग स्टाफ के द्वारा आपातकालीन वार्ड में उसका इलाज शुरू किया गया।